रूस और युक्रेन के बीच जारे युद्ध खत्म होने का नाम नहीं ले रहा है। दोनों ही पक्षों में आए दिन हमले तेज हो रहे हैं। इस बीच रूस के रक्षा मंत्राले की और से एक बड़ा दावा किया गया है। जिसके मताबिक रूसी एर डिफेंस सिस्टम ने एक दिन में युक्रेन के एक दो नहीं बलकि साथ मिग 29 फाइटर जेट्स को मार गिराया है। रूसी दावे के बाद से युक्रेन को बड़ा जटका लगा है। हाला कि अब तक युक्रेन की ओर से इस दावे पर कोई टिपणी सामने नहीं आई है। ऐसा माना जा रहा है कि रूस की ये कारवाई ऐसे समय में हुई है जब हाल में युक्रेन ने रूस पर पहली बार अमेरिका की ATA CMS मिसाई लेता गी। हाला कि रूस अभी उस जटके से उब्रा भी नहीं कि जवाबी कारवाई में युक्रेन के साथ फाइटर जेट्स को धेर कर दिया। हाला कि कई एक्सपर्ट्स रूसी दावों को शक की नजरों से भी देख रहे हैं। खास बात है कि सोवियत मूल के मिग 29 लडाकु विमान युक्रेनी वायू सेना की एहम कड़ी है। ऐसा दावा है कि युक्रेनी वायू सेना ने रूस के साथ जारी युद्ध में अब तक अपने 22 मिग 29 लडाकु विमान खो दिये हैं। पुराने हो चुके विमानों के भरो से रूस ने लोहा ले रहे जिलेंस्की को जट का लगा है। यही वज़ा है कि रूस लगातार अमेरिका समेट नाटो देशों से एडवांस फाइटर जट्स की मांग कर रहा है। इस कड़ी में अब यूके की डिफेंस मिनिस्ट्री भी कूद गई है जिसके तहट यूकरेन की ओर से दागी गई लंबी दूरी की बैलिस्टिक मिसाइलों से रूस ने अपनी 14 हेलिकॉप्टर खो दिये हैं। ऐसी संभावना है कि रूस ने बर्डियांस में 9 जबकि लुहांस में 5 सेन हेलिकॉप्टर खोए है।